खिलो फ्रेंड व्ल्कम जन राइन एक्नी बात के करेंगेMacary अगर उनकी के मेकनिसम वफेक्शन के Weezut विदियो आपि यह minimally and play बाद आप में गर piston एक लिंक दिया होगा जहाँ पे क्लिक करके आज आपके लेक्चर का कॉर्डिंग लिए MCQ उसको अटेंड कर सकते हैं और अपना self evaluation कर सकते हैं सबसे पहले हमको बात करना चाहिए life cycle of malaria की क्योंकि यह एक बड़ा complex process है इसको समझने के लिए मैंने आपके दो चीज़ों को यहाँ पे white board में जगा दी है पहला section होगा theory के point of view से कि एक एक step में देखें individual step में होता क्या है कैसे आगे move करते हैं इन ही step को हम समझेंगे diagram की मदद से और विसी video के बीच में मैं आपको एक simple सा flow chart भी animation के रूप में add गर दूँगा animation के रूप में add करने से आपको उनके step by step process को अच्छी तरिके से याद करने में मदद मिलेगी life cycle of mosquitoes का कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि हम मच्चर के life cycle के बारे हैं तो तरह डीटेल से बात नहीं करेंगे लेकिन उस मच्चर के उस mosquitoes के अंदर जो parasite present है जो plasmodium present है वो कैसे human body में enter करते हैं human body में कौन-कौन से उनके अंदर changes होते हैं और फिर इसे कैसे एक किसी और anophilies मच्चर में यह आगे जाकर के sexual method से reproduce करते हैं वापस से यह bite करने के बाद human पे पहुंचता है चुकि यह start होता है आपके plasmodium की entry से जिसे हम initial level में sporozoid कहते हैं और खतम होता है तो वापस से एक complete sporozoid जो की mosquitoes के आपके larva के थूँ आपके human body में enter करता है चुकि यह पूरा cycle भूम रहा है इसे लिए हम life cycle कहते हैं यह जो parasite है आपका जो plasmodium है इसके life cycle को पूरा करने के लिए दो तरह के host की आवशकता होती ही पहला जो host होगा वो human body होगा और दूसरा जो host होगा वो एक female anophilis mosquitoes होगा कई book में इसको sickness आगे पिछे किया जा सकता है पर accordingly different books यह sickness आपको याद अखना चाहिए जब के भी भी यह human body में develop करते हैं तो उसके अंदर asexual method से reproduction होने लगता है इसके बाद जब इस तरह के marrowzoid को बाके चीजों को एक healthy mosquitoes सक करता है और इधी के सक करने के साथ यह जो parasite के आपके zygots बगर हैं गेमिटोसाइड बगर हैं यह move करते हैं उस mosquitoes में जहाँ पर उन दोनों का gametocyte का fusion होता है फिर वो एक sexual method के reproduce करते हैं फिर से sporozoid बनाते हैं और वापस से human में transmit होते हैं इस तरीके से इनका cycle complete हुआ overall देखें तो चलिए क्यों एक simple तरीके को follow करते हैं एक दम step by step process को देखना सुरू करते हैं compare करते हैं आपके अपने lifestyle से यागि आपको कभी मच्छर ने काटा होगा तो आप उस चीश को imagine कर सकते हैं जब कभी भी mosquitoes आपके आजपास के गंदे atmosphere से बहार होगर के आपके पास पहुंचता है तो उसे अपनी जीवन को जीने के लिए blood की आवशकता होती है और ये जो blood का second का काम है ये केवल female anophilis mosquitoes करती है तो जब कभी भी female mosquitoes आपके body पे आकर के आपके blood को सक करने के खुशिस करती है वहाँ पे वो एक ऐसे chemical को release करती है जो कि आपके blood को clot होने नहीं देता जैसे हाँ अपनी language में anticoaglant कहते हैं ताकि वहाँ पे चोट लगने के विए से blood clot ना हो और easily वो blood को सक कर सके एक तरीके से देखा जाए तो एक direction में वो आपके blood को सक कर रही है लेकिन अगर passive direction में देखा जाए तो वो अपनी body में present इस protozova को larva के साथ mix करके आपके डंग के मादस से आपकी body में वो inject कर रही है जैसे ही female anaphylase mosquito आपके bite करने के बाद आपकी body में sporozoid को introduce करती है वैसे ही इस malaria का इस parasite का इस protozova का life cycle begin होता है इसके बाद देखे जो sporozoids है sporozoid का एक standard नाम है जिसको आप साधान भासा में समझ सकते हैं कि एक initial level of life cycle के spores like structure होते हैं जिसे हम अपनी भासा में बात करने तो भी जाड़ू जैसे हम लोग बोल सकते हैं वो हम बोलते हैं और ये आपकी body में introduce होते हैं ये blood में पहुंचते हैं blood का मतलब यहाँ पे अभी इरित्रोसाइट से नहीं है एक blood के थूँ ये आपके liver तक होंसते हैं जहां पे आपके इस mosquitoes ने डंग के थूँ बाइट किया था तो ये जो sporozoid है एंटर करेंगे firstly liver यहाँ पे जो हमने has mark लगा है वो बहुत जिरूरी है याद करने के लिए पहला जो interaction या introduction होता है इस parasite का वो हमारी body में liver में होते हैं और liver के cell को दीरे दीरे ये rapture करना start करते हैं develop करते हैं multiply करते हैं अब यहाँ पे जो मैंने एक important word के लिए has लगाया है इसको भी समझ लेते हैं चुकि malaria का पहला attack आपके liver में होता है और liver है क्या? liver का का काम क्या है? liver के basic activity के बारे मागर हम बात करें तो आप पाते हैं कि liver का जो काम है वो mainly metabolism के ले responsible है toxic material को less toxic material में convert करना है किसी भी drug के metabolite को एक suitable form में convert करने के बाद उसे body से बाहर eliminate करना है digestion भी समझ सकते हैं हम इस्टीच को तो जब यह एक natural काम है आपके liver का अब यह liver किसी parasite के आजाने की वाज़े से plasma dium के आजाने की वाज़े से affect होना सुरू हो रहा है तो definitely आप मुद लोजगली इसको imagine कर सकते हैं कि जिस कई काम के उपर affect करने वाले parasite आ गए हैं तो liver का वो काम जिसे आपने देखा वो पक्का कहने कहीं affect हो रहा होगा और इसी कारण से malaria के symptoms के रूप में आपको भूख कम लगती है थोड़ा सा undigestion के problem होती है और आपको vomiting की feeling जिसे हम nausea कहते हैं यह आप फिल करते हैं और कभी-कभी यह जो nausea है वो actual में vomiting के रूप में convert हो जाता है और इसके पीछे का logic यही है क्योंकि आपके जो parasite है उन्होंने initial level पे आपके liver को attack किया liver में पहुँचने के बाद liver cell के अंदर multiply होते हैं develop करते हैं और जब liver cell में यह परियापत मातरा में multiplication कर देंगे asexual method से यहाँ पर याद रखे asexual method के थूँ यह उपना reproduction कर रहे है multiplication कर रहे है कुछ दर बाद जब यह liver के cell काफी मातरा में आपके sporazoid से भर जाएंगे वो वहाँ पर burst हो जाएगा और इसके burst होने के बाद वो release हो जाएंगे चुकि अभी यह पूरा process erythrocyte में नहीं हो रहा है यह erythrocyte के पहले हो रहा है तो इसको हम लोग कहा सकते है pre-erythrocytic cycle या pre-erythrocytic stage दुसरा आगे देखें जब यह develop हो जाएंगे multiply हो जाएंगे cell rupture हो जाएगा और अपने release करेंगे nerozoid को अब यहाँ पे दो चीज़े आपने पहले पार्ट में भी देखा होगा depending upon different types of plasmodium falsifier हम के case में 48 hours था वैसा ही दूसरे case में 72 hours के case में accordingly यह burst होने का case था RBC के case में वो भी हम इस चीज़े लोजिकली समझना सुरू कर जाएंगे इसी वीडियो में तो अब जब यह sporosoid multiply हो करके आपके हिपेटोसाइटिक सेल से burst हो करके आगे जाकर के Erythrocyde RBC में move करने वाले होते हैं तब इन ही को हम बोलते हैं Merozoid पहला जो था वह आपका sporosoid था दूसरा आपका Merozoid है यह Merozoid move करना start करता है from liver cell to the blood cell यहाँ पर मैं आपको एक थोटा सा trick बता रहा हूं जो logically बिलकुल नहीं है के वल याद दटने के परपस से है इसमें आप logic ना डूंढें पहला था आपका sporosoid जो कि आपके starting के phase में था initial phase में तो sporosoid का पहला word is starting phase का पहला word start का is तो starting for sporosoid और Merozoid में पहला word जो है M that is it is moving from liver cell to the blood cell that is why we can say it it is not logically we can say it Merozoid which moved from the liver cell to the blood cell आगे बात करेंगे जो Merozoid है pre-Erythrocytic cells के बाद आगे दाकर कि Merozoid enter करता है red blood cell में red blood cell में enter करेगा तो क्या होगा symptom कैसे develop होंगे इसको हम लोग जरूरी जानना समझ सकते हैं देखे जिस किसी ने भी malaria के symptom को face किया होगा वो बहुत अच्छे समझ सकता है जब उसको malaria अच्छल में हो गया होता है तो उसकी body थोड़ी सी weak होने लगती है कमजोरी आने लगता है body pain होने लगता है book में कमी के logic आपने समझा साथी साथ उसको fever chills आने लगते है तो यह जो fever chills का आने के पीछे का कारण यह है कि जब यह parasite grow होते है multiply करते हैं तो हमारी body में कुछ cytokines develop होने लगते हैं जो कि आपके इसी तरह के inflammatory response को start करते है fever को start करते है pain को start करते है chay को start करते है RBC हमारी body में और उस body के अंदर different differences तक इस oxygen को छोड़ देता है यह जो cell आपके oxygen को use करते हैं तो कहिने कहिन oxygen को use करने के बाद अपनी activity को पूरी करने के बाद वो CO2 भी release करेंगे तो यह जो oxy hemoglobin था वो अब carboxy hemoglobin में convert हो जाएगा जो की carbon dioxide को लेकर के आएगा और exhale करेगा कल मिला करके आपकी body में जो energy का एक प्रकास मूवमेंट है उसके पीछे hemoglobin की बहुत ही मत्तुपूर्ण भूमिकाएं हैं तो अगर RBC के अंदर इस तरह के जो parasite है वो grow करेंगे दीरे दीर जब multiplication इनका बढ़ते जाएगा तो वो burst हो जाएगे वैसे एक छोटे balloon पे आप हवा बढ़ते जाते हैं एक limit के बाद जब आधिक से अधिक मात्रा में आप हवा भरने का प्रयास करेंगे वो balloon burst हो जाएगा फट जाएगा बिल्कुल वैसा ही आपके RBC के इर्थ्रोसाइटिक सेल्स हैं इनमें अगर हम बात करें प्लाजमोडियम फैल से फैरम की तो ये 48 hours के बाद burst हो जाएगे ये burst हो जाना आप ये RBC को destroy करता है RBC का जो count है वो दीरे दीरे कम होने लगेगा यही कारण है आपके weakness का आगे बढ़ते हैं logical point को समझने के बाद जब ये RBC में पहुँचेंगे तब वहाँ पे वापस से ये develop करेंगे और multiplication करेंगे यहाँ पे जब इनका development और multiplication होगा तो इस phase को हम बोलते हैं erythrocytic cycle अब ये erythrocytic cycle क्यों कहलाया और पहले का pre-erythrocytic cycle क्यों कहलाया आगे आप देखेंगे exo-erythrocytic वो क्यों कहलाया logical है ये पुरी चीज़े कहां हो रही है आपके erythrocyte erythrocyte मतलब red blood cells तो इसलिए cycle को जो के RBC में पूरा cover कर रहा है इसे को हम बोलते है erythrocytic cell ये याद रखें erythrocytic cell में होने की वज़े से ये जो cycle है ये जो phase है इसे को इसी के नाम के उपर पड़ गया erythrocytic cycle और erythrocytic phase आगे हम बात करें it need 48 hours in case of plasmodium falciferum जो RBC है उसके अंदर जब ये multiply करेंगे multiplication के बाद जो रप्चर होगा उसको रप्चर होने के लिए 48 hours time लगता है और अगर हम plasmodium malariae के case में बात करें तो इसी को 72 hours लगते हैं depending upon the type to type ये आपका जो life cycle in bursting case में है वो variable होगा 48 to 78 hours के साब से ये जो plasmodium falciferum है बहुत dangerous है severity के case में ये सबसे उंचा अपना स्थान रखता है लगबग लगबग 90% जो CVRT का rate है malignant tersian जिसको लिए पहला नाम दिया था वो इसी plasmodium falciferum के साथ में ही हैं आगे देखिए erythrocyte rupture जिस बात को मैं कह रहा था वही बात अब यहाँ पे हो रहा है आपकर interval ये erythrocyte rupture होगा rupture होने कारण से ये एक erythrocyte है rupture हो जाएगा तो इसके अंदर कर जो आपके merozoid present है वो अब release हो जाएगे so आपकर rupturing release the merozoid ये जो merozoid release है वो आगे दागर क्या करेंगे inverse fresh RBC and continue to multiply इसका क्या मतलब है हम diagram जब देखेंगे ता आपको और clear होता चलेगा माल लेता हूँ कि ये एक erythrocyte है जिस पे आपके merozoid multiply हो रहे है और ये आपका nearby erythrocyte है RBC है जिस पे अभी किसी भी तरह का आपका merozoid present नहीं है तो जब इसके अंदर के merozoid completely mature होने के बाद burst हो जाएगा तो इसके अंदर से merozoid निकलेंगे वो आपके nearby RBC में फिर से enter करेंगे फिर से वो multiply करेंगे फिर से वो रप्चर होगा इस तरीके से ये जो पूरा phase है वो RBC में ही continue चलता रहेगा और आपके जो plasmodium के कारण से malaria होने के संभावना है वो देरे देरे आपको और तकलीब देना स्टार्ट करेगा एक phase यहाँ पे यह भी है आगे अगर हम बात करें तो देखे यहाँ पे पहला note हम यहाँ पे consider कर लेते हैं the materials which release यह जो RBC की मैं बात कर रहा था यहाँ पे यह RBC के अंदर जो आपके merozoid है जब बात करेंगे जब कभी भी कोई भी ऐसी चीजे होंगी जो आपकी body के natural process के हट कर के होगी naturally कभी तो हमारे body में एक particular life cycle के अलावा कभी RBC बात कर नहीं होगा बस नहीं होगा natural process को छोड़ दें अगर abnormal तरिके से नहीं होगा तो यह जब abnormally आपका RBC merozoid को release करते वे बस्ट होगा तो वो एक cytokines release करेगा जिसके कारण से आपकी body में inflammatory mediators release होंगे और यह आगे दा करके आपको fever और other type of symptoms chill, pain यह system cause कर सकते हैं आगे हम बात करते हो देखिए in plasmodium, vivax and ovale the sporozoid in liver enters in dormant stage that is simply known as the hypnozoid यहाँ पर पहले रुपते हैं फिर आगे बात करेंगे इस diagram से भी आप समझ सकते हैं देखिए जब कर भी हम बात करते हैं plasmodium falciparum की तो यह relapse तो करता नहीं पहले पार में मैं आपको purchase expand क्या है अगर आपने नहीं देखा तो पहले पार से आपको start करना चाहिए plasmodium vivix यह आपके लिए दिक्केट कॉस करने वाले हैं यह relapse करने वाले हैं तो इसी तरह से vivix के case में देखिए या अवाले के case में देखिए तो यह आपको relapse करेंगे इसका मतलब यह है कि अभी भी जो यह protos हुआ है वह आपके liver cell में एक dormant case में चिपए हुए है एक hypnozoid के form में चिपए हुए है इसी को हम dormancy भी बोल सकते हैं slipping stage भी बोल सकते हैं वह आगे राके activate हो सकते हैं इसलिए यह वापस से कुछ दिनों बाद relapse हो सकते हैं यह चिपए हुए है मौका देख रहे है अभी active नहीं है that is simply a logic behind relapse और इसी को हम भोलता है exo-erythrocytic stage तो आगे देखिए which multiply later जो कुछ दिनों बाद multiply करेगा और आगे जाके आपका relapse कोस करेगा and this is simply known as the exo-erythrocytic stage हमने तीन में में अलग अलग step के बारे में देखा सुना और समझा पहला है pre-erythrocytic stage rbc में आने से पहले आपके liver में और दुसरा erythrocytic से phase या cycle जो आपके rbc में हो रहा होगा और एक exo-erythrocytic से जो की basically अभी भी liver में हो रहा होगा लेकिन यह पहले आपको दिखेगा नहीं यह dormancy में जाएंगे later on यह अपना effect दिखाना सुरू करेंगे तो यह एक theoretically था words के form में कि एक life cycle malaria के parasite का कैसे होता है इसके बाद अगर आगे के चाहनी सुनना है तो यह जो पूरा develop हो जाएगा तो वो आगे जाकर करके आपके gametocyte में convert होंगे यह gametocyte में male अलग है female अलग है और जब वापस से एक unaffected mosquitoes आपको bite करने आएगा तो वापस से आपके blood के थूँ वो जो परासाइट के gametocyte present है वो उनके stomach में पहुँचेंगे फिर आगे different differential division के accordingly यह जब fuse होंगे तो एक नए sporosol को बनाएंगे multiplication होगा फिर से multiplication होने के बाद वो आपके यानिकी मच्छर के saliva तक पहुचेंगे और इस saliva के थूँ वापस से जब आपके body में introduce होगा किसी healthy person में तो यह life cycle जहां से सुरू हुआ था वापस से वहाँ touch करता है वो एक cycle बनाने लगेगा चलिए आपके knowledge को थोड़ा और boost कर दें एक diagram के point of view से देखें हाने की यह revision मस्क मात्र होगा सबसे पहले जो female anophilies mosquitoes है वो bite करती है वहाँ के जो numbering आप green color में देख रहे हैं वो यहाँ के accordingly है यह जो has के साथ में आपके numbering है वो एक hypothetical numbering है तो सबसे पहले female anophilies mature mosquitoes bite करती है इसके bite होने के वेज़े से यह जो sporzoids है initial level पे वो sporzoids move करते हैं आपके liver यह यह याद रखें sporzoids entry करेगी पहले liver में तो यह जो liver में sporzoid होगा इसे हम लोग बोल सकते हैं pre-erythrocytic saizogony, saizogony मतलब a-sexual method का एक example है जहां पे liver में multiplication होगा आपके sporzoids का तो जब यह pre-erythrocytic saizogony के बाद दो चीज़े होंगी parallelी पहला case होगा कि यह आपके exo-erythrocytic cell के रूप में आपके liver के case में रहे जाएंगे यह applicable होगा plasmonium vivax के case में और ovale के case में mostly vivax के case में ताकि यह आगे जाकर के hypnozoid के palm में बने, relapse करें और वापस से आपके rhizrocytic face में एंडर कर सकें जिसे relapse की problem हो सकती है दूसरा एक vertical के साबसे अगर आप देखा जाए इस तरीके से तो देखिए यह आपके जो sporzoid है pre-rethrocytic saizogony के बाद move करेंगे तो वो कहलाएगा आपका merozoid, यह जो merozoid है आपके RVC में पहुचेंगे, cycle सुरू होगा initially यह थोड़े मात्रा में होगा इनका multiplication होगा, एक गुच्छे जैसे बने लगेंगे, जिसे हम trophozoid कहते हैं, यह जो trophozoid है वो parallel, दो चीज़े काम करेंगी पहले वो आगे दाकर के gametocyte बनाएगा जिसमें ace, sexual method के रूप में अभी male और female बना हुआ है साथी साथ, यह फिर से merozoid बनाएगे बस burst होगे, और यह burst हुआ merozoid वापस है, आपके fresh RVC में अटैक करेगा, और यह process चलता को वापस से release करेंगे, और फिर से यह जो पूरा का पूरा process है मरेलिया का life cycle, वो begin होने के बाद इस तरीके से चलता रहेगा So friend, मैंने आज इस वाले whiteboard section में अभी आपको life cycle of malaria को simple तरीके से explain करने की कोशिश की है आपको उमीद करता हूँ कि यह समझ में आ जायागा, अब इसके बाद छोटा सा एकदम स्रिंपल सा आप one to one के form में flow chart आप देखेंगे इसके बाद हम बात करेंगे anti-mullet drug के classification को दो तरीके से, तो चलिए उस classification को presentation के form में देखें, सुनें और समझें उसके बाद description box में जाकरके link को open करके, आज की इस lecture का एक class test दे देखें, अपने आप में कितना capable हुए हम कि इस चीज़ को समझ दकते हैं इससे के साथ, thank you very much for watching this video वीडियो अभी बचा हुआ है, reference की बात करते हैं तो आज के लिए मैंने दो चीज़ों को यूज किया हुआ है, KD3 Party भी यूज किया है पजमजा उदय कुमार भी यूज किया है और कुछ हद तक मैंने net से literature भी सर्च किया है, that's all for the day, thank you नमस्कार किया हुआ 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 है किया हुआ है क्लासिफिकेशन एक तरीके से हो तो आपके लिए इंक पॉर्टेंट है लेकिन अगर क्लासिफिकेशन का जो तरीका है वो एक से ज़्यादा हो तो आपके लिए और भी ज़्यादा इंक पॉर्टेंट बन जाता है तो आज हम जब anti-camalor drug के बारे में बात करेंगे तो आप देखेंगे दो तरह का क्लासिफिकेशन KD3 Party को फॉलो करते वे देखेंगे तो इनको हमने इनके chemical structure के साफ से classify किया है और अगर हम पदमजा उदाइक उमार के साफ से देखेंगे तो इसमें इनको इनके chemical nature के साथ साथ इनके mechanism of action या यू कहलें कि इनके site of action के accordingly classify किया गया है जब हम इनके classification को site of action या mechanism of action के साफ से समझते हैं तो ये बहुत ही मत्तुपूर्ण हो जाता है आपके theory exam के point of view से भी और GPAT, NIPER, Pharmacist जैसे अन्य competition exam के point of view से भी कारण क्या है ये भी जालने के सुरू करेंगे कारण ये है कि जब आप किसी drug का नाम उनके mechanism of action के सामने लिख करके याद करते हैं तो वो drug का कहां पे कैसा use होगा, कौन से step को, कौन सी जगा को affect करके वो अपना rolling importance दे रहा होगा तो इससे जुड़ी भी side effect interaction भी आप आसानी से calculate कर सकते हैं तो चलिए अब हम सुरू करने वाले हैं आपके anti-malarial drug का classification अभी हम जो पहला method of classification देखने वाले हैं anti-malarial drug का वो based है उनके chemical nature के accordingly और इसका जो reference है याजी से हमने जहां से adopt किया है वो है KD3 particle latest edition यानकी 8th edition page number 875 सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इनके chemical class का तो पहला class है 4 amino quinolines और इस 4 amino quinolines के important example में सबसे important है आपका chloroquine chloroquine के बाद अगला example है amodia queen और pipera queen दुसरा जो class है वो है quinoline, methanol और इसके अंदर के represent करने वाले example है mefloquine अगला हम बात करें जो की एक और important drug है इसका mechanism action भी हमको समझना ज़रूरी होगा आगने वारे class में यह है synchona alkaloids और यह आपने कोगनोसियों में भी पढ़ा होगा इसके अंदर का सबसे important example है quinine और quinidine यह दोनों आपके लिए काफिंग important होगा other other case में भीन का example होगा malaria के अलावा भी यह हमारे लिए useful drug है इसके बाद अगला जो class है chemical के accordingly वह है by guanide और इसके अंदर का example है pro guanil और इसके अगला class है di amino paramedines और इसका represent करने वाल example है pyrimethamine अगला जो class है वह है 8 amino quinolines और इसके अंदर का सबसे represent करने वाल example है prima queen and tafeno queen यह तो prima queen है वो बहुत important drug है यह तो हर एक drug important है किन कुछ drug आपको उनके नाम दे करके इनके काम क्यानिके इनके mechanism of action के बारे में पूछे जा सकते हैं इसलिए मैं इनको specifically आपके लिए highlight करता हुआ चल रहा हूँ आगे एक class है sulfonamide और इसी को हम लोग बोल सकते हैं sulfon के रूप में भी जो कि आपने अलरड़ी antibiotics में पढ़ा भी है और इसके example है sulfadoxim, sulfamethoparazine और depzone अंटिबाटिस की बात करें specifically तो इस तरह से malaria के cure करने के लिए कुछ drug जो इस category में रखे गए हैं इनके mechanism function को आपने देखा हुआ है फिर हम बात करते हैं अगले class की तो यह है आपका sesquiterpene lactones और इसके अंदर का example है artisunate, artimether, artiether, dihydroartimicinin और आपका artirolene यह बहुत ही important class की drug है और यह आगे भी आप देखेंगे radical cure के लिए use होता है मस्तिस्क malaria के लिए, brain malaria के लिए भी काफी ज़्यादा use होगा आपका artimicin, artimeter उसके बाद अगला जो class है वह हमारा amino alcohol और इसके अंदर example है hellofantrine और lumifantrine आगे बात करते हैं neptoquinone की इसके अंदर example है etovacquin और paronaridine अगला class है neptiridine और इसको बिज़ौंग करने वाल example है paronaridine तो यह हो गया इनके classification according to their chemical structure और chemical nature चले अब हम बात करते हैं antimal drug classification according to their mechanism of action और इसी को कह लिए site of action के accordingly यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने आपके लिए एक table भी include किया है और एक image भी यहाँ पर include किये हैं यह जो image का reference है वो KD3 Party का है जो पीछले section में आपने देखा उसी का image यहाँ पर हमने यूज किया है और यहाँ पर टेबल देख रहे हैं उसका reference है pharmacology for pharmacy student by पदमजा उदाकुमार first edition page number 610 तो यहाँ पर हम सबसे पहले classification को देखेंगे लेकिन उससे पहले हमने आपको theory class में यह भी बताया हुआ है कि एक malaria का basic life cycle क्या होता है इसी life cycle के किसी भी step को affect करके हमारे जो anti-malil drug हैं वो अपना काम करते हैं अपना mechanism of action शो करते हैं अपना therapeutic effect शो करते हैं तो सबसे पहले एक दम rough में अगर हम बात करें इनके sequence की यानि के life cycle की तो सबसे पहले tissue stresantocytes होते हैं यहां पे आपका जो protozova है यानि कि जो malaria के लिए responsible हमारा parasite है एक प्रकार से वो female anophilis mosquitoes के bite होने के कारण से इनका जो sporozoid है वो आपके blood के थूर होता हुआ आपके liver में पहुँचता है इस liver में यह जो sporozoid है वो आगे multiply करते हैं फिर वहाँ से release होके marrowzoid के form में आपके RBC में पहुँचते हैं और RBC में पहुँचते हैं तो इस हम लोग बोल सकते हैं erythrocytic saisoning यहां पे यह आपके erythrocyte को affect करेंगे rapture करेंगे multiply करेंगे और यह gametophytes के form में convert हो जाएंगे और इसी gametophyte को आगे जाकर के कोई और मच्चर सक करेगा जब आपके blood को तो आपको फ्यूज हो करके sexual method के through इंको reproduce करना सुरू करेंगे तो इनके यह जो main 3 cycle है इनहीं को affect करते हैं इनमें पहला होगा हमारा tissue cesantocytes दूसरा होगा आपका blood seedantocytes और gametocytes इसके काम करने के तरीके इनके face को affect करने वाले drug होंगे तो चलिए इसी image को reference रखते हुए हम इनको classify करते हैं इनके mechanism के accordingly सबसे पहला conditions यह करेजे कि stage of their replication या लाइप cycle सबसे पहले देखिए casual prophylactic अगर हम इसको basically इनके primary tissue cesantocytes के accordingly classify करना चाहें तो यह एक ऐसे drug का काम करने का तरीका है जो basically destroy करता है parasite को liver में तो कि जो पहला invaliding होंगा parasite का वो liver में होगा और liver के cell जब rapture होंगे तो वह आगे जा करके आपके arthrocytic cell में पहुँचेंगे और वहाँ पे उसको भी develop करना सुरू करेंगे mature करना सुरू करेंगे तो यहाँ पे invasion of arthrocyte को prevent करने का काम करते हैं हमारे casual prophylactic drug और इस category के important example है prima queen और pyrimethamine यह जो drug के नाम है वो बहुत है important है तो आपका chemical classification तो important है लेकर उससे कहीं ज़्यादा यह वाला classification important है दूसरा देखिए blood cesantocytes जो example है वो आपके chloroquine quinine artemisine and its derivative साथिसाहत अगर हम बात करें other example की तो mefloquine halofentrine pyrimethamine etokinone और chloroguanide यह बहुत ही important drug में से एक है यह काम करसे करते हैं यह तो जब हम class पढ़ेंगे आगे आने वाले class में तब आपको और अच्छे समझ में आ जायागा लेकिन इनका एक जो brief introduction है mechanism का वहाँ पर देख लीजे यह suppress करते हैं destroy करते हैं parasite को in RBC में और RBC में parasite के infection को उनके invaliding को कम करने का फायदा यह होता है कि finally यह clinical attack को terminate कर सकते हैं आगे अगर हम बात करें अगले stage की of malaria parasite के तो देखें tissue scesontocytes है यहाँ पर आप देख सकते हैं image में यह आपका blood scesontocytes था यह tissue scesontocytes है तो यह जो tissue scesontocytes है वो basically use होते हैं prevent करने के relapse के process को अब आप यह भी जानना चाहेंगे कि relapse होता क्या है relapse मतलब होता है वापस से बार-बार एक frequent interval के बाद जो की सुसुपता वस्था में या इससे हम dormancy कहते हैं इस पे रहने वाले parasite थोड़े देर बाद कुछ समय की conditions के accordingly activate हो जाते हैं और वापस से malaria की problem को start करते हैं और ऐसे ही conditions को हम लोग बोल सकते हैं hypnozoidococidal और यह जो drug हैं वो आपके hypnozoid को affect करते हैं और इस करा के जो cases है relapse के वो हमको basically देखने को मिलता है plasmodium y-wix और plasmodium ovale के case में क्योंकि इनी दोनों के case में relapse समभावना है और आपने फर्स पार्ट में यह भी देखा कि exo-erythrosatic stage जिनमें पाय जायागा वही relapse को अकर करते हैं तो इस तरह से अगर relapse की समभावना होती है तो इसको ठीक करने के लिए जो drug use करेंगे हम वह है आपका Prima Queen और Tafeno Queen आगे बात कर ये बहुत important है इसके question कई बार पूछे गए थे हमारे ही एक बार जब हमने participate किया तब भी एक question पूछा गया कि radical cure करने के लिए किस तरीके के antimal drug को यूज करते हैं तो यहाँ पर देखिए radical curative यादि की एक ऐसे drug है जो eradicate करते है all forms of plasmodium y-vex and plasmodium ovale को जो की आगे जाकर के relapse कर सकता था और इस तरह के effect दने वाले drug की जो example है वो है blood cesontocytes इसमें जो example आपने देखे chloroquine, quinine, antimicine यह सब यूज करेंगे साथ यसाथ जो hypnozotocytal है यह भी यूज किया जा सकते है फिर हम बात करते हैं Lex class की तो यह आपका gametocytal drug जो की आगे जाकर के male female के जो sexual method है इनको effect कर सकते हैं और यह जो drug है वो destroy करेंगे gametocytes को और prevent करेंगे इनके further transmission को इस तरह के drug है Primaquin, Cloquin और Quinine यह था हमारा आज का classification जिसमें हमने दो main तरीके को देखा आपका chemical nature के accordingly और उनको उनके काम करने यानि की mechanism को off action के accordingly आने वाले समय में हम इन ही conditions के accordingly आपके एक एक important individual drug के बारे में बात करेंगे तब तक के लिए Thank you very much for watching this video Namaskar